मुंह पर बोलो, जो अपने होंगे वो समझ जाएंगे और जो नाम के होंगे वो दूर हो जाएंगे। इस तरह से आप लोग भी अपने जीवन में अपनाइए, सीधा बोलिए जितना भी चीज़ें हैं मन में या फिर कहीं भी कोई बैर नहीं रखने की कोशिश कीजिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। थर्टी फाइव क्वेश्चन आपका करा दिया गया था और आगे कंटिन्यू करते हैं आपका थर्टी सिक्स नंबर क्वेश्चन से। इससे पहले अगर अगर आपने वीडियो नहीं देखा है तो ज़रूर फर्स्ट पार्ट ज़रूर देखिएगा, उसमें आपको काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। फिर नेक्स्ट पार्ट के लिए आप जा सकते हैं। नेक्स्ट पार्ट के लिए थर्टी फाइव से अभी लगभग आधे घंटे एक घंटा क्लासेस कंटिन्यू होगी और उसका आप लाभ उठा सकते हैं। चलिए एक सेकंड का टाइम दीजिएगा। चलिए आपको बताना चाहूँगा टेलीग्राम चैनल का लिंक इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जिसमें अभी लगभग 512 से ज़्यादा लोग यहाँ पर कनेक्टेड हैं। यहाँ पर लिंक भेज देता हूँ, जितने भी लोग अगर अभी ज्वाइन कर पाएंगे तो यहाँ पर से देखिए प्लेलिस्ट जाइए और यहाँ से लिंक उठा करके अभी सभी लोग को शेयर कर दीजिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। और जितने भी लोग फाइल के लिए, पीडीएफ के लिए, नोट्स के लिए पूछ रहे हैं, मैं यहाँ पर एक मिनट एक सेकंड में बता करके आगे कंटिन्यू करेंगे। फाइल और पीडीएफ के लिए यहाँ पर जाएंगे, आपको यहाँ पर सारे पीडीएफ आपको पीडीएफ मिल जाएगा। जितने भी बुक्स हो गया या फिर S C R T S C R T का नोट्स हो गया या फिर उसके जितने भी पीडीएफ है यहाँ पर आपको मिल जाएगा, वहाँ से आप लाभ उठा सकते हैं। चलिए सीधे टाइम न वेस्ट करते हुए क्वेश्चन पर आते हैं। थर्टी से सिक्स नंबर क्वेश्चन, केंद्र और राज्य की व्यवस्थापिका के लिए मतदान के लिए न्यूनतम उम्र सीमा जो है 21 से लेकर के घटा करके 18। अभी आप लोग को पता है इलेक्शन चल रहा है और जितने भी 18 प्लस लोग हैं वो सभी लोग एलिजिबल हैं वोट देने के लिए। ये फर्स्ट टाइम कब की गई थी, किस संशोधन के तहत किया गया है, यही क्वेश्चन है, आप बताइएगा। इसका सही जवाब है इकसठवां संशोधन 1989 में, यानी उन्नीस सौ नवासी में आपका ये किया गया था, इकसठवें संविधान संशोधन के तहत। इकसठवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ अट्ठासी द्वारा मताधिकार की आयु जो है 21 से लेकर घटा करके 18 वर्ष कर दिया गया था, जो कि 28 मार्च उन्नीस सौ नवासी से प्रभावी हुआ, यानी कि इस दिन से एक्टिव हो गया था।
पूर्ण रूप से नवयुवकों को द्वारा 18 वर्ष की आयु पर मताधिकार का पहला एक बार प्रयोग नवंबर उन्नीस सौ नवासी में संपन्न नौवीं लोकसभा के आम चुनाव में किया गया था। अभी लोकसभा का चुनाव चल रहा है और कौन सा चल रहा है कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए जितने भी लोग अभी कनेक्टेड हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन इस तरह से है, <clears throat> सैंतीस नंबर, आम चुनाव के मतदान की आयु इक्कीस से घटा करके अठारह वर्ष कर दी गई, किस संशोधन के तहत किया गया है? तो सेम क्वेश्चन रिपीट हुआ है, देखिए आपका 2008 में भी रिपीट हुआ है, उन्नीस सौ छियानवे का क्वेश्चन उठा करके 2008 में पूछे गए, इसलिए आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर कराया जा रहा है। 20 से 30 परसेंट क्वेश्चन आपको डायरेक्ट यहाँ से आ जाएंगे तो आपको एक फ्री का नंबर मिलेगा। तो इकसठ में संविधान संशोधन उन्नीस सौ नवासी के तहत इसको संशोधित किया गया था। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में मान्य सर, सरकारी भाषाओं की संख्या कितनी है? जितनी भी आया बताइएगा कितना है टोटल जो भाषा इसमें है। अब संशोधित होकर के बाईस दिया गया है, 2018 के हिसाब से ये क्वेश्चन जब था उसमें 18 था। नाइन्टी टू में यानी कि बिरानवे संविधान संशोधन 2003 से पूर्व संविधान की अठारहवीं सूची में शामिल भाषाओं की संख्या 18 थी। इस संशोधन के बाद अब 22 भाषा हो गई। तो अभी रिसेंट में जो क्वेश्चन आएगा तो कितनी भाषाएं हैं तो 22 याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके समकक्ष, कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा सभी लोग का आंसर ताकि आपको याद रहे। I hope कि क्लियर अभी दिख रहा होगा। सीडीपी और एनईएस के पुनर्गठन के लिए उन्नीस सौ सत्तावन में एनडीसी द्वारा स्थापित समिति का नाम बताया जिसने ग्रामीण स्थानीय सरकार की त्रिस्तरीय प्रणाली का सुझाव दिया था। ये 2011 BPSC का प्री का क्वेश्चन है, बताइएगा इसका सही क्या है। तो इसका सही जवाब है आपका बलवंत राय मेहता समिति के द्वारा किया गया था। इसका व्याख्या देखिए, वर्ष उन्नीस सौ बावन में फिफ्टी टू में प्रारंभ सामुदायिक विकास कार्यक्रम सीडीपी जिसको कहते हैं, वर्ष उन्नीस सौ तिरपन में प्रारंभ राष्ट्रीय विकास राष्ट्रीय विस्तार योजना एनईएस के पुनर्गठन के लिए राष्ट्रीय विकास परिषद द्वारा बलवंत राय मेहनत मेहता समिति समिति का गठन वर्ष उन्नीस सौ सत्तावन में किया गया था। इस समिति ने ग्रामीण क्षेत्रों में त्रिस्तरीय पंचायत प्रणाली की अनुशंसा की थी। तो ये क्वेश्चन भी कई बार पूछे पूछे जाते हैं कि किस स्तर का है, दो स्तर है, तीन स्तर है, त्रिस्तरीय है। ये त्रिस्तरीय है, क्वेश्चन ये आएगा अभी आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन आप बताइएगा चालीस नंबर, निम्नलिखित में से विशेषताओं में से केंद्रीय शासन व्यवस्था के लिए कौन सा सही नहीं है? ऑप्शन है त्वरित निर्णय, लचीलापन, बड़े देशों के लिए आदर्श, कानून की एकरूपता। तो इसमें कौन सा पूछा है नहीं है, तो सही जवाब होगा बड़े देशों के लिए आदर्श के लिए हम ऐसा कुछ भी केंद्रीय शासन व्यवस्था के लिए हम नहीं करते हैं। तो ये सही जवाब आपका होगा सी नंबर, इसमें आपका आ जाएगा सी नंबर, आपका सही जवाब आएगा सी नंबर आपका, ठीक है, सी नंबर।
केंद्रीय शासन व्यवस्था में सर्वोच्च सत्ता केंद्रीय और प्राधिकार उसकी विभिन्न अनुशंसीय संघीय इकाइयों के बीच में बट जाती है। आमतौर पर संघीय व्यवस्था में दो स्तर पर सरकारें होती है, एक केंद्र सरकार होती है, दूसरी राज्य सरकार, जो आप लोग एक बिहार सरकार जैसे कि एग्जाम्पल में, या दूसरी सरकार जो केंद्र में है उसकी सरकार है, जो बीजेपी की मोदी सरकार। अलग अलग स्तर की सरकारें एक ही नागरिक के समूह पर शासन करती है, पर कानून बनाने पर कर वसूलने जैसे कि आपका टैक्स हो गया, या प्रशासन में उनका अपना अपना अधिकार क्षेत्र होता है। अतः केंद्रीय शासन व्यवस्था में त्वरित निर्णय होता है और लचीलापन भी कई बार देखने में मिलता है और कानून की एकरूपता का परिचायक होता भी है। परंतु यह छोटे देशों के लिए आदर्श व्यवस्था होती है, ना कि बड़े देशों के लिए। जैसे कि आपका आपसे छोटा देश है, आपका बगल में बांग्लादेश हो गया, पाकिस्तान हो गया, नेपाल हो गया, इन देशों के लिए आदर्श के लिए हम काम करते हैं। लेकिन बड़े देश जैसे यूएसए हो गया या फिर आपका रशिया हो गया, इन देशों के लिए आदर्श के लिए हम काम उतना नहीं करते। तो ये कथन आपका गलत था, बाकी सारे सही है, ठीक है, बाकी सारे सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन बताइएगा, 43 नंबर क्वेश्चन कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। विकेंद्रीकरण प्रणाली की सिफारिश किसने की थी? विकेंद्रीकरण की जो अभी सिफारिश जो इसे मैंने अभी बताया था, और देखिए ये 56 से लेकर 59 में 2015 में क्वेश्चन पूछे गए थे। बलवंत राय मेहता मेहता समिति के तहत इसमें किया गया था। कब किया गया था? बलवंत राय मेहता विकेंद्रीकरण प्रणाली की सिफारिश। इसके बारे में हम थोड़ा जानते हैं विस्तार से, यहाँ पर देखते हैं। सर्वप्रथम बलवंत राय मेहता ने नवंबर उन्नीस सौ सत्तावन में पंचायती राज पर अपनी सिफारिश प्रस्तुत की थी, जिसने उन्होंने प्रजातांत्रिक विकेंद्रीकरण की सिफारिश की थी। इसके अनुसार विकेंद्रीकरण होता क्या है, मतलब कि हर एक चीज़ों को बंटवारा करना, यानी केंद्र की क्या सत्ता होनी चाहिए, केंद्र के पास क्या ता, ताकत हो जो इसमें वो डिसीजन ले सके, या फिर आपका राज्य के पास क्या होता है, जैसे टैक्स हो गया, आपका जितने भी जीएसटी हो गया, ये सारे केंद्र के पास होती है। इसके अनुसार तीन स्तर पर पंचायती राज संस्थाओं का गठन होता है, जिला स्तर, ब्लॉक स्तर और ग्राम स्तर। ये तीन स्तर, त्रिस्तरीय कहिए या फिर तीन स्तरों में इसको विभाजित किया गया है। एक तो आपका जिला स्तर पर आप लोगों ने देखा होगा, और ब्लॉक स्तर पर जो कि आपका अंचल अधिकारी कहलाता है, ग्राम स्तर पर भी देखा जाता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन आपके लिए, अब अशोक मेहता समिति ने निम्नलिखित की सिफारिश की, किसकी सिफारिश की थी? अभी देखिए मैंने बताया था कि इस तरह का क्वेश्चन आएगा, तो आप देखते ही आंसर नहीं लगा लीजिएगा, बिल्कुल ही लगा सकते हैं। ये आपका इसमें सही है अशोक मेहता और ये है आपका बलवंत राय मेहता, तो ये दोनों अलग अलग है। अशोक मेहता जो किए थे पंचायती राज की दो स्तरीय सरकार की व्यवस्था सिफारिश की थी। उन्नीस वर्ष 1977 में गठित अशोक मेहता समिति ने अगस्त उन्नीस सौ अठहत्तर में अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत की, जिसमें पंचायती राज के लिए त्रिस्तरीय प्रतिपादन के स्थान पर दो स्तरीय प्रतिपादन की प्रस्तुति की गई थी, जिनमें जनपद स्तर पर जिला परिषद होगा। पंद्रह हजार से बीस हजार जनसंख्या गांवों के पर मंडल पंचायत के गठन का सुझाव हुआ था। तो इस तरह के क्वेश्चन बार बार रिपीट होता है, याद रखिएगा। जब आपको बलवंत मेहता आएगा तो उसमें तीन स्तरीय वाला होगा। तीनों स्तर कौन कौन सा मैंने बताया आपका, जिला स्तर हो गया, ब्लॉक हो गया, ग्राम स्तर पर जाना जाता है। उसका अशोक मेहता आएगा, इसको प्रतिपादित करके, इसको ट्रांसफ़र करके, यानी कि दो तीन तीन स्तर को दो स्तर में डिवाइड करने के लिए कोशिश किए थे। तो कहाँ कहाँ पर करेंगे, एक तो जिला स्तर पर परिषद होगा, जिला परिषद जिसको कहते हैं, और तीस दूसरा होगा जिसकी जनसंख्या पंद्रह हज़ार से बीस हज़ार के आसपास में गाँवों के समूह को पं, आपको पंचायत के गठन का सुझाव दिया था उन्होंने। नेक्स्ट है फोर्टी थ्री नंबर क्वेश्चन बताइएगा, ब्लॉक स्तर पर पंचायत समिति है क्या है? परामर्शदर्शी निकाय है, प्रशासनिक प्राधिकरण है, या परामर्शीय समिति है, पर्यवेक्षक प्राधिकरण है। तो आपको बताइएगा इसका सही जवाब होगा प्रशासनिक प्राधिकरण, इसको मानते हैं। ब्लॉक स्तर पर पंचायत समिति एक प्रशासनिक प्राधिकरण या प्रशासनिक प्राधिकरण है जो ग्राम पंचायत और जिला पंचायत के बीच में समन्वय यानी उसका साथ गांठ यानी रिलेशन बनाने की कोशिश करते हैं एवं पर्यवेक्षक के रूप में कार्य करते हैं। यह ग्राम पंचायत और जिला प्रशासक के मध्य संपर्क स्थापित करती है। क्षेत्र पंचायत में निर्वाचित सदस्यों द्वारा अपने में से एक प्रमुख या एक श्रेष्ठ उप प्रमुख या एक कनिष्ठ उप प्रमुख चुने जाएंगे। श्रेष्ठ पंचायतों में सौंपे गए ढंग से संचालित किए जाएंगे। इसके लिए निम्न समितियां गठित की जाएगी। शिक्षा समिति होगी, निर्माण कार्य होगा समिति, नियोजन या विकास समिति, स्वास्थ्य एवं कल्याण समिति, प्रशासनिक समिति, ये सारी चीज़ें आपके मायने रखेंगे। नेक्स्ट बताइएगा आपके लिए 2016 लेटेस्ट क्वेश्चन है, भारत में ब्लॉक स्तर पर बनी पंचायत समिति केवल है। तो क्या है ये आपको अभी मैंने बताया, एक प्रशासनिक प्राधिकरण है और कुछ नहीं है। ये आपका सेम क्वेश्चन था, इसी को व्याख्या आप देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बताइएगा फोर्टी फाइव नंबर क्वेश्चन, चौदह अगस्त दो हज़ार सात को संसद द्वारा भारतीय संविधान में संशोधन के उपरांत अब अनुसूचित जाति की सूची में जातियों की संख्या कितनी है? तो अनुसूचित जाति में जातियों की संख्या कितनी है, तो उसमें जो बताई गई थी, और ये 2008 का क्वेश्चन है, अभी करंट में जानिएगा। तो 14 अगस्त 2007 को संसद द्वारा संविधान संशोधन में संशोधन के बाद अब अनुसूचित जातियों की सूची में अनुसूचित जातियों की जो संख्या है बारह सौ छः है, ठीक है, बारह सौ छः बी इसका सही जवाब होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बताइएगा, निम्न में से कौन संयुक्त राष्ट्र की सुरक्षा परिषद का स्थायी सदस्य नहीं है? तो जर्मनी नहीं है, बाकी ब्रिटेन है, फ्रांस भी है, चीन भी है, ये आपका स्थायी सदस्य। पांच जो है इस आपका स्थायी होते हैं, तो उसमें आप जान सकते हैं। संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में कुल पंद्रह सदस्य होते हैं, जिसमें पांच जो होते हैं अस्थायी सदस्य होते हैं, जैसे कि मैंने बताया। एक तो आपके यूएसए होंगे यानी संयुक्त राज्य अमेरिका, ब्रिटेन, तीसरा आपका रूस, फ्रांस और फिर चीन। ये पांच है जिनके पास एक वीटो पावर होती है, वो उसको किसी भी चीज़ को मना कर सकते हैं, इनके पास ये शक्तियाँ होती है। बाकी जो दस हैं जो अस्थायी सदस्य होते हैं, जिनका कार्यकाल जो होता है यानी कि काम करने की अवधि होती है, हर एक दो साल में, दो साल के कार्यकाल के लिए संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा चुने जाते हैं, उनकी अवधि खत्म हो जाती है, मतलब रिटायर कर जाते हैं। नेक्स्ट है फोर्टी सेवन नंबर क्वेश्चन बताइएगा, एमनेस्टी इंटरनेशनल एक संगठन है जो जुड़ा हुआ है, किससे जुड़ा हुआ है? मानव अधिकारों के संरक्षण से जुड़ा हुआ है, ठीक है। मानव अधिकारों, एमनेस्टी इंटरनेशनल एक संगठन है जो कि मानव अधिकारों के संरक्षण से संबंधित है। ये देख सकते हैं 2015 में ये क्वेश्चन पूछी गई थी। एमनेस्टी इंटरनेशनल एक विश्वव्यापी मानव अधिकार आंदोलन है। इसकी शुरुआत स्थापना जो की गई थी उन्नीस सौ इकसठ में लंदन के बैरिस्टर पीटर बैस बेनेसन्स ने किया था। वर्ष उन्नीस सौ इकसठ में पीटर बेनेसन्स ने विश्व में हो रही अनैतिक गिरफ्तारी के विरोध में द फॉरगॉटन प्रिजनर्स यानी द फॉरगॉटन प्रिजनर्स यानी कि जो भूल चुके हैं प्रिजनर यानी कैदी नामक एक लेख लिखा है। एमनेस्टी इंटरनेशनल उन्हीं के विचारों पर एक मूर्त है। इसका मुख्यालय लंदन में है। तो ऑब्वियसली जब लंदन में खुलेगा यानी ब्रिटेन में खुलेगा तो मुख्यालय वहीं के आसपास में होगा, तो लंदन में है, ठीक है। तो एमनेस्टी इंटरनेशनल एक संगठन है जो किससे जुड़ा हुआ? मानव अधिकारों के संरक्षण से है। जितने भी प्रिजनर में यानी कि जो कैदी हैं वो कहाँ पर चले गए हैं, क्या है उनका, द फॉरगेटन प्रिजनर्स प्रिजनर्स के नाम से इनका एक लेख भी प्रस्तुत हुआ था उसमें। चीन की समाचार एजेंसी का क्या नाम है जो कि वर्तमान में उसमें 2008 में प्रचलित थी, Current Affairs से संबंधित ये क्वेश्चन है। आपको अभी जो करंट में चल रहा है इंटरनेशनल आईआर है, ये सारी चीज़ें आपको इंटरनेशनल रिलेशनशिप को आपको देख के जाना है जब भी आप जिस भी एग्जामिनेशन के लिए जाते हैं। न्यू उसमें था न्यू चाइना न्यू एजेंसी के नाम से ये जाना जाता है, 2008 का क्वेश्चन है। न्यू चाइना न्यू एजेंसी जिसे सिन्हुआ सिन्हुआ न्यूज एजेंसी भी कहा कह सकते हैं, चीन की समाचार एजेंसी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बताइएगा। करंट से बहुत क्वेश्चन आते हैं, आपको ध्यान देना होगा। लगभग 25 एवरेज मान के चलिएगा आप, 20 से 25 क्वेश्चन आपके आएंगे ही आएंगे, तो करंट को नेगलेक्ट मत कीजिएगा, उसको जरूर देख के जाना है आपको छः महीने के लिए एटलीस्ट। नेक्स्ट है 49 नंबर क्वेश्चन, किस देश की सरकारी रिपोर्ट को येलो बुक कहा जाता है? वेरी गुड क्वेश्चन, बताइएगा। ऑप्शन है फ्रांस, ब्रिटेन, येलो बुक कहा जाता है। नेक्स्ट है आपका इटली या जर्मनी। तो येलो बुक जो कहा जाता है आपको फ्रांस को कहा जाता है। येलो बुक, इसको आप हाईलाइट करके स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। येलो बुक फ्रांस की सरकार की रिपोर्ट को कहा जाता है। आप लोग बताइएगा अभी जो बजट प्रस्तुत होता है हमारे तरफ से, यहाँ पे वित्त बजट होता है, फाइनेंशियल बजट होता है या आपका रेलवे बजट होता है, किस तरह के बैग में प्रस्तुत किया जाता है, कमेंट बॉक्स में बताइएगा। ये आप लोग के लिए क्वेश्चन है। भारत के प्रथम विश्व विधि विश्वविद्यालय की स्थापना अगस्त उन्नीस सौ सतासी में कहाँ हुई थी? ऑप्शन है त्रिवेंद्रम, अहमदाबाद, बेंगलुरु या फिर न्यू दिल्ली। इसका सही जवाब है आपका बेंगलुरु, ठीक है, कर्नाटका में पड़ता है बेंगलुरु, और इसका सिलिकॉन वैली के नाम से भी हम लोग जानते हैं। भारत के प्रथम विधि विश्वविद्यालय national law school of India की स्थापना अगस्त उन्नीस सौ सतासी में बेंगलुरु में की गई थी, ठीक है, याद रखिएगा। नेक्स्ट है सीमा सुरक्षा बल SSB जिसको कहते हैं, इसकी स्थापना कब हुई है? इसका क्वेश्चन था, बताइएगा। वन लाइनर फॉर्मेट में बहुत क्वेश्चन आया करती थी पहले, लेकिन अब तथ्यों के बेसिस पर आती है। क्वेश्चन थोड़ा डेप्थ में एनसीईआरटी या एससीईआरटी या इंटरनेशनल रिलेशनशिप Current Affairs को कथन के रूप में पूछा जाता है, कथन और निष्कर्ष के रूप में, तो आप जरूर ध्यान दीजिएगा। इसका जो स्थापना हुई थी उन्नीस सौ पैंसठ में SSB का, सीमा सुरक्षा बल की। सीमा सुरक्षा बल बीएसएफ सॉरी इसका SSB हम बोल रहे थे, यानी बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स जिसको कहते हैं। सीमा सुरक्षा फोर्स बल जो है यानी बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स का गठन एक दिसंबर उन्नीस सौ पैंसठ में किया गया, जो भारत और पड़ोसी देशों की सीमा को पर तैनात किए जाते हैं। इसका मुख्यालय जो है नई दिल्ली में, यानी कि राजधानी भारत की राजधानी में पड़ता है। और बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स जो है आप देख सकते हैं, आप पंजाब में जाएंगे ये तो आपको पाकिस्तान में वाघा बॉर्डर पड़ता है, यहाँ पर संरक्षित किया जाता है ये सारे चीज़ें। चलिए नेक्स्ट है, भारतीय संविधान को संविधान सभा द्वारा अंगीकृत किया गया था, कब किया गया गया था? देखिए बहुत रिपीटेड क्वेश्चन है और बहुत डिफरेंट डिफरेंट एग्जामिनेशन, चाहे SSC हो रेलवे हो, कहीं भी ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं। एक तो क्वेश्चन आता है अंगीकृत कब हुआ था, एक कब इसका लागू किया गया था, और राष्ट्रीय स्वतंत्रता दिवस इसके रूप में मनाते हैं छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास से। इसका सही जवाब आपका आएगा छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। भारतीय संविधान के उद्देशिका प्रस्ताव में उल्लेख किया गया है छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को भारत के लोगों ने संविधान को अंगीकृत और अधिनियमित और आत्म आपका आत्मर्पित किया था। संविधान को अपनाने और उसके पूर्ण होने, पारित होने और अंतिम रूप देने की तारीख भी छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को ही माना जाता है। इसी दिन नागरिकता अंतःकालीन संसद अस्थायी संक्रमणकालीन उपबंध लागू हो गया। अब संविधान को शेष उपबंध छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास से प्रभावी हुए। अतः संविधान को पूर्ण रूप से लागू होने एवं पूर्ण रूप से क्रियान्वित होने की तिथि जो के रूप में छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को ग्रहण करते हैं। याद रखिएगा ये सारी चीज़ें, पॉइंट्स को स्क्रीनशॉट भी आप ले सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। भारतीय संविधान दिवस मनाया जाता है, देखिए क्वेश्चन आता है तो भारतीय संविधान जो दिवस आपका छब्बीस नवंबर को हम लोग मनाते हैं, छब्बीस नवंबर को। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं।
भारतीय संविधान को अपनाया गया था तो कब कब अपनाया गया था? संविधान सभा द्वारा, ब्रिटिश संसद द्वारा, गवर्नर द्वारा, जनरल द्वारा, भारतीय संसद द्वारा। तो इसको जो अपनाया गया था संविधान सभा द्वारा अपनाया गया था। संविधान सभा के ग्यारहवें अधिवेशन में 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को भारतीय संविधान संविधान सभा द्वारा अपनाया गया। भारतीय संविधान की प्रस्तावना के सिलसिले में निम्नलिखित में कौन सा क्रम सही है? तो बताइएगा कौन सा क्रम सही है। सार्वभौम सत्ता संपन्न, समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष, जनवादी गणतंत्र, इसको हम मानते हैं। ठीक है, नेक्स्ट इसको देखिए, प्रश्न में दिए गए शब्द है भारतीय संविधान की प्रस्तावना में वर्णित किए गए, ये भारतीय राजव्यवस्था के स्वरूप का वर्णन करते हैं। इनमें से समाजवादी और धर्मनिरपेक्ष शब्द मूल संविधान में नहीं थे, इन्हें बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा जोड़ा गया है। जोड़े गए जाने के पश्चात संविधान में इन शब्दों का निर्धारित क्रम बताया गया है। क्रम इस तरह से है: सार्वभौम सत्ता संपन्न, समाजवादी, पंथ निरपेक्ष यानी धर्म निरपेक्ष, जनवादी गणतंत्र। ध्यान रखने योग्य तथ्य है कि संविधान में उल्लिखित शब्द के ये संपूर्ण संपूर्ण यानी कि प्रभुत्व संपन्न, समाजवादी, पंथ निरपेक्ष और लोकतांत्रिक गणराज्य है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट बताइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान की प्रस्तावना में भारत को किस रूप में घोषित किया गया था? घोषित किया गया तो एक सार्व सर्व सर्वसंपन्न सार्वभौम, समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष, प्रजातांत्रिक गणतंत्र। उपयुक्त आप व्याख्या दे सकते हैं, सेम क्वेश्चन को रिपीट किया गया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बताइएगा, 57 नंबर क्वेश्चन, भारत में लौकिक सार्वभौमिकता है क्योंकि संविधान की प्रस्तावना प्रारंभ होती है, कहाँ से होती है? तो हम भारत के लोग शब्दों से यहाँ से प्रारंभ होती है। ये देख सकते हैं, रिपीट किया गया क्वेश्चन। भारत, भारतीय संविधान की प्रस्तावना में लिखा गया है, सबसे पहले स्टार्ट हम करते हैं हम भारत के लोग, हम भारत के लोग शब्दों से शुरू होती है, अतः भारत में लौकिक सार्वभौमिकता है। इसका अर्थ है कि जनता सर्वशक्तिमान है और किसी बाह्य सत्ता के अधीन नहीं है। ठीक है, हम भारत के लोग। नेक्स्ट है 58 नंबर बताइएगा, भारत में प्रजातंत्र इस तत्व पर आधारित है कि जनता को सरकार को चुनने और बदलने का अधिकार प्राप्त है, इस पर आधारित है। संविधान लिखित है, ये तो सही है, बिल्कुल है। यहाँ पर मौलिक अधिकार प्रदान किए गए हैं, यहाँ राज्य के नीति निर्देशक तत्व है, तो इसमें सही जवाब जो है भारत में प्रजातंत्र इस तत्व पर आधारित है कि जनता को सरकार चुनने और बदलने का अधिकार है, जो कि अभी इलेक्शंस के द्वारा आप लोग कर भी रहे होंगे और अपने हिसाब से इलेक्शंस वोट डालने के बाद आप उनको पता चल जाएगा आने वाले समय में कांग्रेस की सरकार बन रही है या बीजेपी की सरकार बन रही है। आप लोग किसका वोट दे रहे हैं, किसका समर्थन कर रहे हैं, कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। चलिए, ने इसका प्रजातंत्र का आशय है जनता का, जनता के लिए, जनता की सरकार, समझ गए प्रजातंत्र ये होती है, यानी कि प्रजा का सरकार, यानी कि जनता का सरकार, अर्थात लोगों को सरकार चुनने और बदलने का अधिकार होता है। भारत में भी प्रजातंत्र का यही आशय है, ठीक है। ये देख सकते हैं, बड़ा भारत में प्रजातंत्र तत्व पर आधारित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन को पूरा पढ़िए, ऑप्शन जब आप समझेंगे तो आपको एलिमिनेट करके आप आंसर ऐसे भी लगा सकते हैं। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान की प्रकृति क्या है? संघीय है, एकात्मक है, संसदीय है या प्रकृति में संघीय किंतु भावना में एकात्मक है? तो ये आपका सही जवाब होगा। प्रकृति में अगर जब भी कभी होता है तो संघीय है और भावना में एकात्मक है। जैसे कि आपका एकात्मक सरकार होते हैं, प्रधानमंत्री इसको लीड करते हैं। नेक्स्ट चीज़ है आपका, और एक संघीय भी है, कई राज्यों का एक संगठन है, कई ग्रुपों का एक संगठन है, इसलिए इसको संघीय करते हैं। प्रकृति में संघीय है किंतु जो भावनात्मक है, यानी जो अपना अपना सभी लोग चाहते हैं विकास के लिए। संविधान संविधान वेता ने जो संविधान को मुख्य दो वर्गों में विभाजित किया गया था, एक संघात्मक और एकात्मक में। एकात्मक संविधान वह संविधान है जिसके अंतर्गत सारी शक्तियाँ एक, एक ही सरकार में निहित होती है, जो प्रायः केंद्रीय सरकार में देखने को मिलता है, यानी सेंट्रल का जो गवर्नमेंट आपको देखने को मिलता है। इसमें प्रांत को केंद्रीय सरकार के अधीन रहना पड़ता है। इसके विपरीत संघात्मक संविधान का वह सब संविधान है जिसमें शक्तियों का केंद्र और राज्यों में विभाजन रहता है, यानी कि केंद्र में किसी और की सरकार, राज्यों में किसी और की सरकार है, वो अपने स्वेच्छा से अपने जो भी नियम है, कानून है, वहाँ पर लागू करते हैं, जो भी जिस माध्यम से वो टैक्स अर्जित करते हैं। दोनों सरकारों अपने अपने क्षेत्रों में स्वतंत्र रूप से कार्य करते हैं। जैसे कि मैंने बताया आपको, भारतीय संविधान की प्रकृति के बारे में विभेदता यानी विधिवेदता के में काफ़ी मतभेद रहा है। संविधान निर्माताओं के अनुसार भारतीय संविधान एक संघात्मक संविधान है, किंतु प्रोफेसर जेनिंग्स को भारतीय संविधान को संघात्मक मानने में आपत्ति है, ये आप जानिएगा। यानी संघात्मक भी है, किंतु आप देखेंगे प्रोफेसर वेयर ने इसे अर्ध संघीय संविधान और एक एकात्मक संविधान जिसमें से संघात्मक तत्व सहायक रूप में है कहा है। जेनिंग्स के अनुसार भारतीय संविधान में केंद्रीकरण की सशक्त प्रवृत्ति है, अतः उपयुक्त विश्लेषण से हम कह सकते हैं भारतीय संविधान ना तो विशुद्ध संघात्मक है, ना ही विशुद्ध एकात्मक है, बल्कि यह प्रकृति में संघीय है किंतु भावनात्मक में एक है। यानी कि जैसे कि हम लोग विचार करते हैं अपनी अपनी सरकार, या नॉर्थ ईस्ट का अलग सरकार है, उनकी अलग नियम कानून है, जम्मू कश्मीर का अलग है, आपका कन्याकुमारी आपका अलग है, सरकारें अलग अलग अपने सब राज्यों में सब लोग अपने अपने सरकारें चला रही है स्वतंत्र रूप से, फ्रीडम के रूप में करते हैं। लेकिन जब केंद्र की बात आए, कोई युद्ध हो जाए या फिर किसी से, चाहे पाकिस्तान से हो या फिर चीन से हो, तो एक देश बनते हैं, एक संगठित एकात्मक उसमें आ जाती है सरकारें उसमें उसमें मायने में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आप बताइएगा, सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन, भारतीय संविधान की दसवीं अनुसूची सूची का संबंध है किससे है? भारतीय राष्ट्रीय भाषा से, अनुसूचित जनजातियों के देशों के प्रशासन से, न्यायिक पूर्वावलोकन से, दल विदोल पर दल बदल विरोधी कानून से है। तो इसका सही जवाब जो आपका है दल बदल विरोधी कानून से है। भारतीय संविधान की दसवीं अनुसूची जो है संबंधित है आपका दल बदल से कानून से संबंधित है। भारतीय संविधान की दसवीं अनुसूची का संबंध दल बदल विरोधी कानून से है। इसे बावनवा संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ पचासी द्वारा जोड़ा गया था। ठीक है, नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन हम करेंगे सिक्सटी वन, उसके बाद इस वीडियो को ये शॉर्ट रखेंगे, बाकी का फिर नेक्स्ट वीडियो आपको धीरे धीरे लाया जाएगा और पूरा आपको कंप्लीट कर दिया जाएगा। आपको हिस्ट्री कंप्लीट कर दिया गया है, साइंस का पूरा पोर्शन कंप्लीट कर दिया गया है, उसको रिवाइज कीजिए। मैं दोबारा करवा रहा हूँ आपको, सारी चीज़ों को रिवाइज कीजिए, आपको काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। और इस तरह के डेली वीडियो अगर आप चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में जरूर भी अपना विचार प्रकट कीजिएगा। भूमि सुधार खाली जगह के विषयों के संदर्भ अंतर्गत आती है, एक संघ सूची के संबंध में, समवर्ती सूची में है या राज्य सूची। जो भी भूमि सुधार होता है या भूमि पर कर होता है या फिर आप लेखा जोखा आप करते हैं, चाहे आप दिल्ली के हैं तो उसका अलग टैक्स लगती है, बिहार का अलग लगेगा, तो अलग अलग राज्यों की ये राज्य सूची के अंतर्गत आती है। सिंपल सी बात है। तो भूमि सुधार जो होती है भूमि राज्य राज्य सूची का विषय है। ठीक है, आज इस वीडियो को यहीं पर वाइंड अप करते हैं। कोई कमेंट रहता है, कोई क्वेश्चन रह जाता है तो आप क्वेश्चन पूछ सकते हैं। पीडीएफ नोट्स के लिए जो भी S C R T N C R T का आप नोट्स लेना चाहते हैं, सिक्स से लेकर के टेंथ तक आपको एस सी आर टी का मिलेगा और एन सी आर टी का सिक्स से लेकर के आपको ट्वेल्थ तक आपको जो मिलेगा, सिक्स से लेकर के ट्वेल्थ तक, उसके लिए आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। आपको नंबर ऑलरेडी सभी लोग को पता है, seven nine zero three eight one.